नमस्कार दोस्तों, इंडिया नियूस के डिजिल प्लाटफॉर्म पर आप से भी का बहुत-बहुत श्वागत हैं, मैं हूँ आपके साथ अंश्रका, इंडिया नियूस की तरफ से सभी दर्शकों को दिवाली की बहुत-बहुत शुप कामना है, और दिवाली के एक दिन पहल जकत प्रकाष नडड़ा, प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा, मुख्यमंत्री शिवराद सिंग चोहान, प्रदेश बीजिप चुनाफ समीती के सैयों चक्र, केंज्जी मंत्री नरिंदर सिंग तोमर और मध्यप्रदेश के पूर्वित मंत्री और संकल पत्र समीती के संकल पत्र ने ये भी उसमें ये भी स्पाष्ट किया गया है कि अब मोदी ही एक मात्रविकल्प है, गोशना पत्र में दस प्रमुक संकल्प लिए गये हैं, प्रदान मंत्री गरीब का लियान अन्य योजना को अगले 5 साल के लिए बढ़ाए जाने की बात कही गई है, जिस सानों को हर साल 12,000 की सम्मान निधी दी जाएगी, साथी MSP के साथ 2700 रुपे प्रती क्विंटल पर गेहूं और 3100 प्रती क्विंटल की दर से धान की खरीद की जाएगी, जबकि कॉंग्रिस ने अपने वचन पत्र में 2600 रुपे गेहूं और धान का समर्थन मूले 2500 रुप प्रतिक सहायता जारी रखने के साथ आवास का लाब देने का भी वारा किया है, बीजेपी ने तेन्दू पत्ता संग्रहंट दर को 4000 प्रती बोरा करने का संकल्प दिया है, संकल्प पत्र में बीजेपी की कुछ 10 संकल्पों की अगर बात की जाए तो पांच सालों के लिए प्रधान मंतरी गरीब कल्यान अन योजना जारी रहेगी, सब को घर देने के लिए प्रधान मंतरी आवास योजना के साथ ही मुक्यों मंतरी जनावास योजना शुरू की जाएगी, लाडली बहनों को मासे कार्थिक सहायता के साथ आवास का लाब भी दिया जाएगा, निय प्रत्येक संभाग में मध्यप्रदेश Institute of Technology और मध्यप्रदेश Institute of Medical Science स्थापित किया जाएगा इसके अलावा प्रत्येक परिवार में कम से कम एक रोजगार या स्वरोजगार के अफसर सुनिश्चत करेंगे तो यह तमाम वो संकल्प हैं जिनकी घोशना भाजपा ने अपने गोशना पत्र में की है और लोगों को यहां पर लुभाने की कोशिश किया हाला कि अब 17 नवंबर को चुनाव होंगे और 3 दिसमबर को इसके नतीज़ों सामने आएंगे तो पता लगेगा कि बीजबी कि इस संकल्प लोगों के लिए कितने कामकारगर साबित हुए और इन स झाल